सो limits में कुछ इनडिटर्मिनेट फॉर्म्स होती हैं, जैसे कि zero upon zero, infinity upon infinity, zero into infinity, infinity minus infinity, या फिर ज़ीरो की पावर में ज़ीरो, वन की पावर में इन्फिनिटी, इन्फिनिटी की पावर ज़ीरो, इस तरीके से, इस तरीके से कुछ इनडिटर्मिनेट फॉर्म्स होती है। इनको सॉल्व करने का कुछ तरीका होता है। कई बार क्या होता है कि हमें एल हॉस्पिटल रूल पता होता है तो हम हर एक फॉर्म में, इनडिटर्मिनेट फॉर्म में हम हर जगह एल हॉस्पिटल रूल लगा देते हैं, बट वो गलत है। हाँ, कुछ जगह लगेगा भी बट हर जगह नहीं लग सकता है, और जहाँ लगेगा कई बार उसको थोड़ा सा चेंज करके फिर लगाना होता है। तो हम आज यही डिस्कस करेंगे कि कहाँ पे किस फॉर्म में क्या-क्या रूल लगेंगे। हर एक फॉर्म को एक एक करके डिस्कस करेंगे, उसके बाद numerical करेंगे, उसके ऊपर एक क्वेश्चन करेंगे और उसके बाद फिर से नेक्स्ट फॉर्म में चलेंगे। ठीक है, सबसे पहले ज़ीरो अपॉन ज़ीरो फॉर्म की बात कर लेते हैं। ठीक है, ज़ीरो अपॉन ज़ीरो फॉर्म में क्या होता है कि आप जो न्यूमेरिक मतलब क्वेश्चन आपको दिया होगा, सपोज दिया हो कि three x upon two x कुछ ऐसे दे दिया हो, वैसे तो ये कैंसिल हो जाएगा, या फिर कुछ इस तरीके से ही क्वेश्चन दिया हो, तो ज़ीरो अगर इसको हम डायरेक्ट पुट करें तो ज़ीरो अपॉन ज़ीरो बन जाएगा, या इस तरीके से मैं numerical अभी जस्ट करवाऊंगी तो आपको समझ आ जाएगा। मतलब आपका जो आंसर आ रहा होगा लिमिट में वो ज़ीरो अपॉन ज़ीरो की तरह आ रहा होगा। तो आपको क्या करना है, एल हॉस्पिटल रूल को अप्लाई करना है। अब एल हॉस्पिटल रूल क्या है, एल हॉस्पिटल रूल में हमें क्या करना है, जैसे ऊपर ये दिया था और नीचे ये दिया था, हमें क्या करना है, न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर जो है उसको एक एक बार डिफ्रेंशिएट करना, मतलब न्यूमरेटर को ऊपर ही डिफ्रेंशिएट कर दिया, न्यूमरेटर को डिफ्रेंशिएट करके वहीं पे रखा और डिनोमिनेटर को डिफ्रेंशिएट करके वहीं पे रखा। ठीक है, और उसमें वैल्यू पुट करके देखना आंसर आ जाएगा। अगर ऐसा नहीं हो, फिर भी आंसर नहीं आ रहा हो, तो फिर हमें क्या करना है, फिर भी अगर ज़ीरो अपॉन ज़ीरो फॉर्म बन रही है तो हमें फिर से उसको डिफ्रेंशिएट करना, न्यूमरेटर को फिर से डिफ्रेंशिएट करना, डिनोमिनेटर को भी फिर से डिफ्रेंशिएट करना, फिर हमारा आंसर आ जाएगा। ठीक है, इन ऐसे करते जाना। सो ये दो numerical है ज़ीरो अपॉन ज़ीरो फॉर्म में। कैसे पता चलेगा कि ये ज़ीरो अपॉन ज़ीरो फॉर्म में है? अगर हम डायरेक्ट इसकी वैल्यू पुट करते हैं, साइन, साइन ऑफ ज़ीरो कितना होता है, sine of zero is equals to zero और एक्स की वैल्यू ज़ीरो ही है, मतलब ये ज़ीरो अपॉन ज़ीरो फॉर्म होगी। अब इसका देखेंगे, साइन एक्स की वैल्यू क्या होती है, साइन की, साइन ज़ीरो की वैल्यू ज़ीरो होती है, है ना, ई की पावर में zero minus one upon zero. अब ई की पावर में ज़ीरो की मतलब हो गया वन माइनस वन, यानी कि इसकी वैल्यू भी ज़ीरो आ गई, ये आ गया ज़ीरो अपॉन ज़ीरो फॉर्म। ठीक है, इस तरीके से अब इसको सॉल्व कैसे करना है, हमें इसको डिफ्रेंशिएट करना है न्यूमरेटर को और वहीं पे रख देना है, न्यूमरेटर को डिफ्रेंशिएट करके डिनोमिनेटर को डिफ्रेंशिएट करके वहीं पे रख देना। अब देखो इसे लिख देंगे साइन ऑफ एक्स की value limiting X tends to zero फिर से साइन एक्स की डिफ्रेंशिएट करेंगे तो कॉस एक्स आ जाएगा और एक्स को डिफ्रेंशिएट करेंगे तो वन आ जाएगा, है ना। अब अगर x की जगह मैं ज़ीरो पुट करती हूँ तो कॉस ज़ीरो यानी कि इसकी वैल्यू क्या आ गई, इसकी वैल्यू वन आ गई। ये हमारा आंसर हो गया। इसको आपने फॉर्मूला के फॉर्म में भी देखा होगा, ठीक है। अब इसकी बात कर लेते हैं, तो इसको डिफ्रेंशिएट जब हम करेंगे, e की पावर में साइन एक्स है, ठीक है, e की पावर साइन एक्स को डिफ्रेंशिएट करना, limit limit x tends to zero फिर से, ठीक है, और साइन ई की पावर साइन एक्स है, मतलब इसकी डिफ्रेंसिएशन हो जाएगी ई की पावर साइन एक्स, इसके साथ मल्टीप्लाई में साइन एक्स की डिफ्रेंसिएशन कॉस ऑफ एक्स, ठीक है, माइनस ज़ीरो, वन की डिफ्रेंसिएशन ज़ीरो और एक्स की डिफ्रेंसिएशन वन, है ना, ये होगा। अब अगर हम x की वैल्यू ज़ीरो पुट करते हैं, e की पावर में साइन ज़ीरो और multiply by cos zero, cos zero की वैल्यू वन होती है और साइन ज़ीरो की वैल्यू ज़ीरो होती है, e की पावर ज़ीरो इंटू वन हो गया ये इज इक्वल्स टू ये आ गया वन इंटू वन, है ना, e की पावर ज़ीरो भी वन होता है, इसका मतलब क्या हो गया, ये वन आंसर आ गया, ठीक है। इस तरीके से आपको एल हॉस्पिटल लगा के सॉल्व कर देना है।
इसके बाद हमारे पास नेक्स्ट फॉर्म है इन्फिनिटी अपॉन इन्फिनिटी फॉर्म, ठीक है। इसमें हमारा आंसर इन्फिनिटी अपॉन इन्फिनिटी आ रहा होगा, तो हमें क्या करना है,
अभी हमें फिर से एल हॉस्पिटल लगानी है। जिस तरीके से हमने न्यूमरेटर को डिफ्रेंशिएट किया था और डिनोमिनेटर को डिफ्रेंशिएट किया था वैसे ही करना है, ठीक है। बार बार डिफ्रेंशिएट करते जाना जब तक इन्फिनिटी अपॉन इन्फिनिटी फॉर्म आ रही है। बट कई बार क्या होता है कि इन्फिनिटी अपॉन इन्फिनिटी फॉर्म में अगर हम इसको कन्वर्ट कर लें ज़ीरो अपॉन ज़ीरो फॉर्म में, तो कई बार आंसर जो है वो ईजिली निकल जाता है। कई बार इन्फिनिटी अपॉन इन्फिनिटी फॉर्म से डायरेक्ट नहीं निकल रहा होता है, तो हम ज़ीरो बाय ज़ीरो फॉर्म में करके फिर उसको निकाल सकते हैं, ठीक है। अब हम एक numerical करते हैं। अब ये एक numerical है, limiting log x upon x। अब लॉग एक्स की पावर, अ, मतलब इसकी वैल्यू आ जाएगी इन्फिनिटी और यहाँ पे भी इन्फिनिटी, एक्स की वैल्यू इन्फिनिटी रखने से, ठीक है। तो इसका मतलब ये आ गया इन्फिनिटी अपॉन इन्फिनिटी फॉर्म, ठीक है। इसको कैसे सॉल्व करना है, हमें क्या करना है, सीधे हमें इसमें एल हॉस्पिटल लगा देनी है। फिर से लगा के देखेंगे लॉग एक्स की डिफ्रेंसिएशन वन अपॉन एक्स और एक्स की डिफ्रेंसिएशन वन। एक्स की वैल्यू अगर हम इन्फिनिटी पुट करते हैं तो one upon infinity is equals to zero, ठीक है। इसके बाद है ये क्वेश्चन, मैं फिर से लिख देती हूँ इसको, limit x tends to infinity three x plus four upon root over two x square plus five.
अब जैसे मैं बोल रही थी कई बार क्वेश्चन में अगर हम इसको डिफ्रेंशिएट करते हैं तो और ज़्यादा कॉम्प्लिकेट हो जाएगा numerical और न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर, ठीक है, और ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड हो जाएगा। तो अब हम क्या करेंगे, इसको ज़ीरो फॉर्म में कन्वर्ट करेंगे, ज़ीरो अपॉन ज़ीरो। अब मतलब ये इन्फिनिटी है ना, इन्फिनिटी अपॉन इन्फिनिटी फॉर्म है ये। यहाँ पे देखो अगर हम थ्री एक्स जो है इसको पुट करते हैं इन्फिनिटी, तो इसकी वैल्यू आ जाएगी infinity plus four upon infinity की पावर में, रूट भी लगा लो इन्फिनिटी को तो भी इन्फिनिटी आती है वैल्यू, ठीक है। ये आ गई इन्फिनिटी अपॉन इन्फिनिटी, ठीक है, ये वैल्यू आएगी। तो मतलब कि इन्फिनिटी अपॉन इन्फिनिटी फॉर्म है। अब इसको हम कन्वर्ट कैसे करेंगे, इसको हम कन्वर्ट करेंगे zero zero upon zero form में। कैसे करेंगे, एक्स इज इक्वल्स टू ये कर देते हैं, इसको हम एक्स की जगह सब्सटीट्यूट करते हैं वन अपॉन वाई, ठीक है। देखना अब ये देखना, मतलब कि x की वैल्यू अगर इन्फिनिटी थी तो y की वैल्यू क्या हो जाएगी, y की वैल्यू ज़ीरो हो जाएगी। Limiting y tends to zero और थ्री एक्स की जगह आ जाएगा three upon y plus four upon root over two upon y square plus five, ठीक है, यही होगा। फिर उसके बाद limiting y tends to zero और three plus four four y upon y, और यहाँ पे अगर हम देखें ये आ जाएगा two plus five y square upon y square. अब वाई स्क्वायर बाहर आएगा रूट से तो वो वाई ही हो जाएगा, मतलब वाई वाई कैंसिल हो गए। Limiting y tends to zero three plus four y upon two plus five y square इसके ऊपर रूट, ठीक है, वाई वाई कैंसिल हो गए। अब अगर हम y की वैल्यू ज़ीरो पुट करते हैं तो क्या आंसर आएगा, पहले अगर हम यहाँ पे ज़ीरो पुट कर रहे थे तो वैसे ही सेम हो जा रहा था, पहले जैसा ही बन रहा था, लेकिन अब अगर हम देखें तो अब क्या आ जाएगा, three plus zero upon root two plus zero, इसका मतलब थ्री अपॉन रूट टू इसका आंसर आ रहा है, ठीक है, इस तरीके से निकलेगा ये। अब इसके बाद ये फॉर्म है ज़ीरो इंटू इन्फिनिटी फॉर्म। इसमें क्या करना है, इसमें भी हमें ज़ीरो अपॉन ज़ीरो फॉर्म में या फिर इन्फिनिटी अपॉन इन्फिनिटी फॉर्म में पहले कन्वर्ट करना है, फिर उसके बाद एल हॉस्पिटल रूल अप्लाई करना है, ठीक है। अब देखो ये numerical है इस पे बेस्ड, इसमें क्या है कि limiting x tends to a और ए माइनस एक्स टैन और ब्रैकेट के अंदर टैन का है angle pi x upon two a, ठीक है। तो अब अगर हम x की जगह पे a पुट करते हैं तो ये आ जाएगा a माइनस ए, यानी कि यहाँ पे आ जाएगा, ये आ जाएगा ज़ीरो, फिर उसके बाद है sine tan pi by two और a अपॉन ए, ठीक है, a अपॉन ए कैंसिल हो जाएगा और ये आ जाएगा zero into tan pi by two कितना होता है इन्फिनिटी, तो मतलब zero upon into infinity form है ये, ठीक है। अब इसमें क्या करना है, अब इसको पहले कन्वर्ट करना है किसी और फॉर्म में। अब क्या तरीका हो सकता है, अगर हम टैन को देखें तो टैन एक्स जो होता है इसको हम sine x upon cos x लिख सकते हैं, है ना। इसको हम लिख देंगे limiting x tends to a, a minus x into sine of pi x upon two a upon यहाँ पे आ जाएगा cos pi x upon two a, ठीक है, ये दोनों की ब्रैकेट में है। अब ये हो गया। अब हम क्या करेंगे, अब देखो अगर हमारे पास ये है, अ, अगर लिमिटिंग लिमिट यहाँ पे है और एक्स टेंड्स टू ए या ज़ीरो कुछ भी है, ठीक है, और यहाँ पे अगर हमें दिया हुआ है, अ, एफ ऑफ एक्स और जी ऑफ एक्स, ठीक है, तो इसको हम क्या कर सकते हैं, इसको हम इस तरीके से लिख सकते हैं, limiting x tends to a f of x into limiting x tends to a g of x, इस तरीके से लिख सकती हैं, मतलब कि ये दोनों अलग-अलग से इन पे लिमिट लग सकती है, ठीक है। तो हम यही चीज़ करेंगे बट थोड़ी सी अरेंजमेंट करके करेंगे। Limiting x tends to a और यहाँ पे ए माइनस एक्स इस तरीके से लिख देंगे और cos of pi x upon two a, ये दोनों ऐसे लिख देंगे। इसके साथ लिख देंगे limiting x tends to a, वही लिमिट सेम टू सेम, ठीक है, यहाँ पे ब्रैकेट भी लगा देती हूँ मैं, और यहाँ पे आ जाएगा sine pi x upon two a, ठीक है, ये आ गया, इस तरीके से लिख दिया हमने इसको। अब अगर देखें यहाँ पे पुट करें ए, अगर यहाँ पे मैं ए पुट करती हूँ तो ये आ जाएगा limiting x tends to a sine pi a upon two a, यानी कि ए ए कैंसिल हो जाएगा और साइन पाई बाई टू कितना होता है, sine ninety degree, sine ninety degree is equals to one होता है, तो इसकी वैल्यू वन आ जाएगी। इस वाली लिमिट में देखें अगर एक्स टेंड्स टू ए और ए माइनस एक्स है, मतलब कि ज़ीरो आ गया ए माइनस एक्स, यानी कि ए माइनस ए पुट करेंगे ना यहाँ पे, तो ये आ जाएगा ज़ीरो और cos of a a cancel होगा जब एक्स की जगह पुट करेंगे तो कॉस पाई बाई टू कितना हो जाएगा, वो भी ज़ीरो हो जाएगा। अब उससे क्या होगा कि ये क्या बन गई, ज़ीरो अपॉन ज़ीरो फॉर्म बन गई। अब इसको पहले मैं वन लिख के फिर से लिख देती हूँ, limiting x tends to a, a minus x upon cos pi x upon two a, ठीक है, ये लिख दिया इंटू वन, क्योंकि इसकी वैल्यू वन आ गई, ठीक है ना। अब इसके बाद क्या करेंगे, अब, अ, zero point zero, in, uh, zero point zero form बन गई है, तो इसका मतलब कि हम इस पर एल हॉस्पिटल रूल लगा सकते हैं, ठीक है। Limiting x tends to a, a minus x जो है इसको डिफ्रेंशिएट करेंगे तो माइनस वन बचेगा क्योंकि ए कांस्टेंट है, ठीक है, माइनस एक्स की डिफ्रेंशिएशन माइनस वन और कॉस की डिफ्रेंशिएशन क्या होती है, माइनस साइन Pi x upon two a और इसके साथ जो अंदर है ब्रैकेट के अंदर इसको भी करना है डिफ्रेंशिएट, ये आ जाएगा पाई बाय टू ए, इसके साथ मल्टीप्लाई में रह जाएगा, ठीक है, क्योंकि x की डिफ्रेंशिएशन वन हो गई, ठीक है। अब इसकी वैल्यू जो आएगी यहाँ पे अगर हम देखें x की जगह पे हम पुट करते हैं, क्या पुट करेंगे, a पुट करेंगे तो साइन पाई बाय टू कितना होता है, वन होता है, ठीक है। ये आ जाएगा minus one minus of one, है ना, ए पुट किया और उसकी वजह से साइन पाई बाय टू बन गया, फिर से मैं लिख ही देती हूँ, साइन पाई बाय टू बन गया इंटू यहाँ पे ये डिनोमिनेटर में है, ठीक है, ये वाला पूरा पोर्शन डिनोमिनेटर में है, तो ये आ जाएगा टू ए अपॉन पाई, ये ऊपर चला जाएगा टू ए, ठीक है। और ये pi by two sine pi by two ये हो जाएगा माइनस माइनस प्लस कर देती हूँ, ये हो जाएगा वन, मतलब इसका आंसर आ गया टू ए अपॉन पाई, ठीक है, ये आंसर आ जाएगा हमारा। अब इसके बाद आती है इन्फिनिटी माइनस इन्फिनिटी फॉर्म, यानी कि इन्फिनिटी मतलब एफ ऑफ एक्स इस तरीके से लिखा हो और जी ऑफ एक्स लगा लिखा हो, उसमें लिमिट लगानी है एक्स टेंड्स टू इन्फिनिटी और इसकी वैल्यू ज़ीरो आ रही है, इसकी भी ज़ीरो आ रही है, ठीक है, मतलब इन्फिनिटी माइनस इन्फिनिटी बन रहा है, ठीक है, इन शॉर्ट, ठीक है। अब हम इसमें क्या करेंगे, अगर हमें एफ माइनस जी एक्स दिया हुआ है एक फंक्शन, ठीक है, तो हम इसको किस तरीके से लिखेंगे, इस तरीके से लिख देंगे, ये लिख देंगे हम minus f one upon f of x minus one upon g x up one upon f of x into g of x. अगर हम इसको सॉल्व करके देखें, इस ये भी बाय द वे सेम है, यहाँ पे माइनस साइन अंदर कर दिया तो one upon g x minus one upon f f f x हो गया, ठीक है। तो मैं बता दूं कि इसको अगर हम सॉल्व करके देखें, इसी को सॉल्व करते हैं, ये आ जाएगा f of x cross multiply करने पे एफ ऑफ एक्स ऊपर आ गया माइनस जी ऑफ एक्स, है ना, upon g of x into f of x, ठीक है, ये आ गया, और नीचे one upon g of x into f of x है पहले से, तो मतलब ये दोनों कैंसिल हो गए और फिर से जो हमारा क्वेश्चन था वही हमें मिल गया। मतलब हमने सिर्फ इसको इस तरीके से अरेंज करके रखना है और फिर हमें सॉल्व करना है, ठीक है। तो हम f of x minus g of x अगर दिया होगा तो हम क्या करेंगे, लिखेंगे इसको वन माइनस साइन लगा लो या फिर one upon जी एक्स लिख दो, जो सेकंड नंबर पे है उसको पहले लिखना है one upon g x minus one upon f x upon one upon g x into f of x, ठीक है। इस तरीके से लिख के हमने इसको सॉल्व करना है। अब हम इस पर एक numerical करते हैं तो और क्लियर हो जाएगी चीज़। सो, ये एक numerical है इस पे बेस्ड। हमें इसमें क्या करना है, वही फॉर्मूला लगाना है। पहले मैं एक बार फिर से दिखाती हूँ, यहाँ पे ज़ीरो की एक्स की वैल्यू ज़ीरो पुट करने से ये आ जाएगा इन्फिनिटी, वन अपॉन ज़ीरो यानी कि infinity minus sine sine x की वैल्यू, एक्स की वैल्यू यहाँ पे ज़ीरो पुट करेंगे तो साइन ज़ीरो मतलब ज़ीरो हो गया, तो one upon zero infinity, infinity minus infinity form बन रही है। अब हम इसमें फॉर्मूला पुट करेंगे, क्या फॉर्मूला था, one upon g of x minus one upon f of x upon one upon g of x into f of x, यही फॉर्मूला था।
ठीक है, अब हम इसको पुट करेंगे किस तरीके से। अब एक एक चीज़ देखो, one upon g of x करते हैं, अगर one upon one upon sine square x लिखते हैं तो इसको हम, हमारी वैल्यू आ जाएगी साइन एक्स, है ना। One upon g of x का मतलब क्या हुआ, ये है ना जी ऑफ एक्स और ये एफ ऑफ एक्स है, तो इसका मतलब हुआ one upon one upon sine square x, इसकी वैल्यू आ जाएगी डायरेक्ट साइन स्क्वायर एक्स। इसी तरीके से one upon f of x की वैल्यू भी हो जाएगी एक्स स्क्वायर, एक्स स्क्वायर हो जाएगी डायरेक्ट, ठीक है। यही है यहाँ पे एक्स स्क्वायर नीचे डिनोमिनेटर में, तो अब हम डायरेक्ट करते हैं यहाँ पे one upon g of x यानी कि साइन स्क्वायर एक्स और माइनस एक्स स्क्वायर अपॉन यहाँ पे भी sine square x into x square, ये हो जाएगा। और लिमिट वही, क्योंकि हमने कोई सब्सटीट्यूशन नहीं किया, इसी को रीअरेंज किया है, तो लिमिट वही रहेगी हमारी एक्स टेंड्स टू ज़ीरो, ठीक है। अब ये हो गया। अब देखो अगर हम इसको देखें, ये ज़ीरो पुट करके देखें एक बार एक्स की जगह, तो ये आ जाएगा ज़ीरो, यहाँ पे आएगा ज़ीरो माइनस ज़ीरो, मतलब ये ज़ीरो इसकी वैल्यू आ गई, इसकी भी ज़ीरो आ गई, अपॉन ज़ीरो इंटू ज़ीरो, मतलब कि ये क्या फॉर्म है, ज़ीरो अपॉन ज़ीरो फॉर्म ही है, ठीक है। बट इसमें हम देखें अगर डिफ्रेंशिएट करेंगे तो बहुत ज़्यादा कॉम्प्लिकेट हो जाएगा, तो हम और तरीके से कुछ ढूंढते हैं। इसमें हम क्या कर सकते हैं, पहले हम एक काम करते हैं, x is equals to zero sine of sine square x minus x square upon यहाँ पे x square into one upon sine square x. अब ये नीचे जो है साइन स्क्वायर एक्स ये अलग से है, इसमें हम क्या कर सकते हैं, इसको हम अलग कर सकते हैं, ठीक है। ये आ जाएगा एक्स स्क्वायर से मैंने मल्टीप्लाई डिवाइड कर दिया, ठीक है, <coughs> मल्टीप्लाई डिवाइड कर दिया। अब इसको अगर हम फिर से लिखूँ मैं यहाँ पे, तो हम इसको फिर से इस तरीके से लिख सकते हैं, sine square x minus x square upon x की power four into limit x tends to zero x square upon sine square x, ठीक है। इस तरीके से कर सकते हैं हम। अब ये हो गया। अब इसकी वैल्यू देखो, limiting limit sine x upon x is equals to x tends to zero is equals to one होता है, या फिर limiting x tends to zero x upon sine x is equals to ये भी वन होता है, ठीक है। ये आ जाएगी मतलब zero upon zero form L'Hospital से आप करके भी देख सकते हो, यही होता है, ठीक है। और ये आपने फॉर्मूलाज में भी पढ़ लिया होगा, इसको फॉर्मूला ही बोल देते हैं, इसी को डायरेक्ट ही यूज़ किया जाता है। तो इसकी वैल्यू क्या आ जाएगी, वन की पावर में टू, क्योंकि दोनों के ऊपर स्क्वायर है तो वन की पावर टू इसकी वैल्यू आ जाएगी और इसकी वैल्यू क्या आएगी? एक्स टेंड्स टू ज़ीरो अभी ये देखो sine square x minus x square upon x की पावर फोर अभी भी ये ज़ीरो अपॉन ज़ीरो फॉर्म ही है है ना? यहाँ पे अगर ज़ीरो पुट करें zero minus zero upon zero इस तरीके से ये ज़ीरो अपॉन ज़ीरो फॉर्म में ही है। अब इसमें हम फिर से एक बार एल हॉस्पिटल लगा सकते हैं, क्योंकि और कोई तरीका नहीं बचा है हमारे पास डायरेक्ट फार्मूला वगैरह लगाने का। तो अब हम क्या करते हैं, इसको लिख देते हैं two sine of x sine x की डिफ्रेंसिएशन आएगी cos x minus two x upon four x की पावर थ्री ठीक है, ये आएगा limiting x tends to zero और आ, इसको मैं बाहर निकालती हूँ टू को आ, वो रहने देते हैं। ये देखो ये डायरेक्ट आपको दिख रहा है ना ये फॉर्मूला बन जाएगा है ना? ये साइन टू एक्स का फॉर्मूला है minus two x upon four x की पावर थ्री। अगर हम ज़ीरो अब पुट करके देखें तो ये भी ज़ीरो है और ये भी ज़ीरो है ये भी ज़ीरो है ये अभी भी ज़ीरो अपॉन ज़ीरो फॉर्म है। इसको अगर हम लिखें अब एक्स टेंड्स टू ज़ीरो फिर से डिफ्रेंशिएट करें ये आ जाएगा साइन टू एक्स की जगह आ जाएगा कॉस टू एक्स और मल्टीप्लाई टू क्योंकि टू एक्स था अंदर, ठीक है? तो ये आ जाएगा कॉस टू एक्स और टू माइनस टू एक्स का हो गया टू अपॉन फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व एक्स की पावर टू यही हो जाएगी। ऊपर डिफ्रेंशिएट किया और नीचे भी डिफ्रेंशिएट कर दिया। अब देखो, अब अगर हम टू और टू निकाल के यहाँ से कॉमन निकाल सकते हैं और ये आ जाएगा वन बाई सिक्स, ये बाहर आ जाएगा क्योंकि ये कांस्टेंट है, ट्वेल्व को भी मैंने निकाल लिया और ये limiting x tends to zero, ठीक है, यहीं पे कर दूंगी साइड में। और यहाँ पे है cos two x minus one upon x square. अब अगर आप देखो इसको ध्यान से तो ये क्या बनता है, ये फॉर्मूला बन जाता है cos two x minus one या फिर one minus two cos two x, वो जाता है लिमिटिंग वन अपॉइंट सिक्स है यहाँ पे, माइनस साइन कॉमन निकाल लेती हूँ, ठीक है, एक्स टेंड्स टू ज़ीरो, ये हो जाएगा one minus cos two x क्या हो जाएगा, one minus cos two x क्या हो जाएगा, ये फॉर्मूला बन जाएगा साइन स्क्वायर ऑफ एक्स, ये आ जाएगा टू, यहाँ पे टू भी लगाएगा, है ना, यही फॉर्मूला होता है cos two x is equals to one minus two sine square x, यही फॉर्मूला होता है। तो इसको मैंने कॉस टू एक्स को इधर लेके गई हूँ, टू साइन स्क्वायर एक्स को मैं इधर ले आई हूँ, तो वही बन गया डायरेक्ट। तो यहाँ पे नीचे एक्स स्क्वायर है minus one point six limiting x tends to zero और यहाँ पे आ जाएगा two sine square x upon x square. अब हम फिर से देखें sine square x upon x square, इससे भी हमें वन आ जाएगा, मतलब वन का स्क्वायर आ जाएगा हमारा आंसर। टू को बाहर लेके आते हैं, minus one by three limiting x tends to zero, Sine square x upon x square, इसकी वैल्यू क्या आ जाएगी? Minus one by three into one square, मतलब माइनस वन बाई थ्री हमारा आंसर आ गया। इस तरीके से निकल जाएगी आंसर हमारे। अब ये एक लास्ट फॉर्म बची है, ये तीनों कंबाइन ही होती है, तीनों का एक ही तरीका, ज़ीरो की पावर में ज़ीरो, वन की पावर में इन्फिनिटी और इन्फिनिटी की पावर में ज़ीरो। ठीक है, अगर ऐसा कुछ आता है आपको कुछ नहीं सोचना है, मतलब इस तरीके से पहले सॉल्व इसको मतलब पुट करके देख लेना, ज़ीरो की पावर में ज़ीरो आ गया या फिर ये सब जब आ गया ये तीनों फॉर्म्स में से एक, तो आपने सीधे लॉग लगा देना है और फिर उसके बाद क्वेश्चन निकालने की कोशिश करनी है। मैं सीधे क्वेश्चन में आपको कॉन्सेप्ट समझाती हूँ अच्छे से। ये एक numerical है इस पे बेस्ड, ठीक है, एक क्वेश्चन है ये, इसको कैसे सॉल्व करना है हमने। यहाँ पे अगर हम देखें n की value infinity, limiting n tends to infinity, n की वैल्यू इन्फिनिटी पुट करते हैं और उसकी पावर में वन अपॉन इन्फिनिटी यानी कि इन्फिनिटी की पावर ज़ीरो, ज़ीरो हो जाएगा ना, इन्फिनिटी वन अपॉन इन्फिनिटी यानी कि ज़ीरो, ठीक है, तो ये हो जाएगा इन्फिनिटी की पावर ज़ीरो फॉर्म बनती है ये, ठीक है। इसको कैसे सॉल्व करना, हमने लेट कर देना, लेट इसको p सपोज कर देते हैं इस पूरी चीज़ को, ठीक है, p is equals to limiting n tends to infinity, इसकी n की पावर में वन अपॉन इन्फिनिटी, ठीक है, ये हो गया। फिर उसके बाद अप्लाई करना हमने लॉग बोथ साइड, लॉग लगा दिया, log p is equals to log base e, ठीक है, ये हो गया। फिर उसके बाद लॉग यहाँ पे भी लगाया हुआ है और ये आ जाएगा limit n tends to infinity n की पावर में वन अपॉन इन्फिनिटी। तो इसको हम लिमिट वाली पोर्शन को हम बाहर निकाल देते हैं, limit n tends to infinity log e n की पावर में वन अपॉन एन, ठीक है, इसको हम बाहर निकाल सकते हैं। वन अपॉन एन जो है इसको हम मतलब बाहर नहीं, इसको आगे लेके आ सकते हैं लॉग के आगे। ये पता है ना आपको फॉर्मूला लॉग ऑफ एम की पावर में एन हो अगर, तो इसको हम एन लॉग एम लिख सकते हैं, ये तो आपने स्कूल में भी पढ़ी होगी। तो इसकी वैल्यू आ जाएगी limiting n tends to infinity, n variable है इसलिए ये यहीं पे आएगा, one upon n log n, ठीक है, ये आ जाएगा। इसको हम लिख सकते हैं limiting n tends to infinity log n upon n, और अगर हम अभी ध्यान से देखें एन की वैल्यू इन्फिनिटी पुट करें तो ये इन्फिनिटी अपॉन इन्फिनिटी फॉर्म है, तो इसमें हम एल हॉस्पिटल रूल लगा सकते हैं, is equals to limiting n tends to infinity, यहाँ पे आएगा ये वन अपॉन एन और अपॉन वन, एन की डिफ्रेंसिएशन वन ही होगी, विद रिस्पेक्ट टू एन ही कर रहे हैं दोनों को डिफ्रेंशिएट, ठीक है। तो ये आ जाएगा Limiting n tends to infinity और यहाँ पे वन अपॉन एन है तो हमें अब डायरेक्ट इसमें पुट करेंगे वैल्यू वन अपॉन इन्फिनिटी तो उसकी वैल्यू ज़ीरो हो गई, है ना? ज़ीरो हुई ना बट ये आंसर नहीं है। आंसर क्या है? हमें लॉग ई लॉग पी की वैल्यू ज़ीरो थी हमारी, ये आई है हमारा अभी तक। और हमें निकालना क्या है? हमें पी की वैल्यू निकालनी है, ठीक है? P is equals to e की पावर में ज़ीरो यानी कि वन ये हो जाएगा हमारा आंसर।